हेलो एब्रीबेडी कैसे हैं आप सब मैं हूं मौमाद आमीर और आप देख रहे हैं अफसा प्रोडक्शन हाउस चेंस आज हम बात करने वाले हैं टीव इंडिया के बारे में दोस्तों मैं आज की टोपिक में बात करूंगा यह वर्ल कप इंडिया नहीं जीत पाया सेमी फानल में बाहर हो गया लेकिन दोस्तों इंडिया के फ्लियर्स ने पूरी दुनिया का दिल जीता कैसे जीता मैं बतांगा इस वीडियो में ऐसी पंच चीजे इस बार इंडियान जिसके वज़े से पूरी दुनिया में जो किर्किप को थोड़ा भी समझता है उन सभी का दिल जीता इंडियान की टीम में तो चलो दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं हूं महमाद आमीर और आप देख रहे हैं अपसा पॉडक्शन हाउस अगर आप करना चाहते मुझसे वाद्यत आप कर सकते हैं मुझसे इस्टाग्राम पर फॉलो करके मैसेज में इस्टाग्राम पर दो बेख हैं एक है अपसा इस्पेस पॉडक्शन इस्पेस हाउस दूसरा है महमाद इस्पेस हामिर 2015 तो दोस्तों वीडियो चार्ट करते हैं पहले पॉइंट से पे मैं यहां पर सतक लगाने नहीं वर्ल्ड कुप चीपने आया हूं मतलब एक भी रुपए का थोड़ा सा बेटिटूट नहीं तो ही सर्मा के अंदर एक भी सोचने कि हाँ यार मैंने पांच सतक लगा दिया ठथा सतक भी लगाना है सब कुछ नहीं उनके अंदर उनकी नजर क सामने जो था वो था वर्ल्ड कप दूसरे पॉइंट की बात करता हूं दूसरा पॉइंट है सिखरधवन दोस्तों याद है आपने सिखरधवन ने एक लंबा सतक लगाया हम सबको नहीं पता था सिखरधवन किस दर्द में खेलने हैं उनका अंगूठा फैक्चर हुआ है ल पर धवन का उठा जो है वो बुरी तरह से फैक्चर हुआ है और वह इस वर्ल्ड कप से बाहर हो गये हैं लेकिन दोस्तों सिखरधवन दिखाया जो इम्मत दिखाये उस इम्मत उस जजबे को पूरी दुनिया सलाम करती है मैं भी सलाम करता हूं दोस्तों दुनिया का ऐसा क कोई बंदा नहीं है जिसके दिल में यह बात दिल लगेगी सिखरधवन 27 बॉल खेलने के बाद शेक्चर होता उसके बाद लंबा सतक लगाता है तीस्तों पॉइंडिया की बात को इंडिया इससे पहले दो वर्ल्ड कप जी चुका है 2003 वाले वर्ल्ड कप के फाइनल में हार साथ अफ्रीका की टीम से जब उनों न्यूजिलेंड से हारा थी फानल और सारे त्रियर मैदान पर रोने लगे एक वो अगर उसके बार मैंने कोई इमोशनल देखा तो दोस्तों वह यह इमोशनल है इंडियान टीम का आरने के बाद मैंने मैंने मैं धुनी बिराट को ली र पाकिस्तान शारा तब भी इतना मोशन नहीं हुआ लेकि इस पार इसना मोशन हुआ तो आप सो सकते हो हैं इंडिया टीम कितने बिलो जाउन से यह वर्ल्ड कप रीज रहे जाती थी दोस्तों तीसरी यह बाद जो इंडियन की दिल को छूलेने माली दोस्ती चौथी बात दोस्तों प्रेक्टिस मैच में वर्लक के प्रेक्टिस मैच में महमिला शिंद्धुनी बैटिंग कर रहता है और अचानक से बंगलादेश टीम की फिल्डिंग्स अजाने लगे दोस्तों ये कारौनामा ये बात ये अच्छाई MS धुनी को उनको सबसे अलग बनाती है एक महान किर्केटर बनाती है MS धुनी की दोस्तों ये बात मुझे बहुत ही अच्छी लगी थी MS धुनी ने पंगला देश की फिल्डिंग सजाई थी दोस्तो MS धुनी क्या प्लियर है क्या इंसान है सब्दों में मैं उनकी तारीश नहीं कर सकता है MS धुनी की वाट इस ये क्या कर रहे हो तुम उन्होंने स्टीवन श्मित की लिए क्लैपिंग करवा इस सबसे बहुत है आप क्लेपिंग करो कि इस्टीवर इसमित एक महान क्लियर है और इस्टीवर इसमित के लिए उन्होंने ताली बज़वाई और ऐसा करके बिराट खुली पूरी दुनिया के दिलों में अपनी जगे बनाई सब बिराट खुली की तारिफ है कि दोस्तों यह ऐसा हमें गर्भ हो पूरा यकीन है आप भी इंडियन टीम को सलाम करते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको अच्छी लगी हो मेरी यह बाते और अगर आपको लगता है इंडियन टीमों की यह बाते शिलूट करने वाले हैं दोस्तों इस वीडियो को जादर से जादर से वाज वीडियो में इस नहीं मिलते फिर अगली वीडियो में सब तक के लिए वाई वाई